जो आदमी अपने खर्चे बढ़ा लेता है और फिजूल खर्च करता जाता है, आमदनी के अनुसार खर्चों में कटौती नहीं करता, उसे ज़िंदगी भर भूखे मरना और लज्जित होना पड़ता है। इसलिए सुखी रहना हो तो किफ़ायत से रहना और अपनी ज़रूरतों को कम करना सीखिए। पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी। पुस्तक का नाम बचत ही आपकी असली आय है। परिवार का एक ही फिजूल खर्च सदस्य समूचे कुटुंब को ले डूबता है। अमीरों के आराम आराम तलब, आलसी, व्यसनी और विलासी उत्तराधिकारियों ने कर्ज के शिकार बनकर बड़ी बड़ी पुश्तैनी जायदाद स्वाहा कर दी है। राजाओं ने अपनी रियासतें नष्ट कर दी हैं और रईसों ने घर के मकान तक कौड़ियों के दाम बेच डाले हैं। उन्होंने नया धन तो नहीं कमाया, पुराने पर ऋण लेकर जायदादें हड़प कर गए हैं। एक बार आदमी व्यर्थ की ज़रूरतों और गलत आदतों में पड़ गया तो वह उसी के इर्द गिर्द चक्कर लगाता है और उससे छूट नहीं पाता। बुरी आदत उसे बार बार पछाड़ती है, पर व्यसन में डूबा हुआ आदमी कभी अपनी बचत की ओर ध्यान नहीं देता। आपके समक्ष प्रस्तुत है एक लघु पुस्तक जो बताती है, मितव्ययी एवं संयमी ही सदा सुखी, तृप्त और समृद्ध रहता है। पुस्तक के कुछ सद्वाक्य, झूठी शान रखने वाले बड़े आदमी हुए खर्चों से ही मरते हैं। जिस मनुष्य की जितनी ही आवश्यकताएँ कम होंगी, वह जितना ही किफ़ायतदार होगा, उसकी आर्थिक व्यवस्था उतनी ही सुविधाजनक होगी। कर्ज लेने वाला क्षणिक आनंद मात्र को देखता है, दूरदृष्टि से वह उन मुसीबतों को नहीं समझ पाता जो भविष्य में उस पर आ सकती हैं। पहले भोजन, फिर निवास और वस्त्रों पर खर्च कीजिए, ये आपकी अनिवार्य आवश्यकताएँ हैं। शराब, सिगरेट, भंग, चाय, सिनेमा आदि की लत जहाँ शरीर के लिए हानिकारक है, वहाँ चरित्र और धन का भी बड़ा नाश करती है। कर्ज लेना आसान है, किंतु अपनी ज़रूरतों और इच्छाओं को दबाकर उसे अदा करना बड़ा कठिन काम है। बचत सबसे बड़ी आवश्यकता है, क्योंकि भविष्य अनिश्चित है। पुस्तक के कुछ मुख्य बिंदु। पहला, बड़ा कहलाने वाले व्यक्तियों की आर्थिक विपत्तियाँ। दूसरा, मरते हुए भी ऋण का मानसिक बोझ। तीसरा, असंख्य व्यक्ति बचत न करने के कारण बर्बाद हुए हैं। चौथा, मितव्ययी और संयमी ही सदा सुखी, तृप्त और समृद्ध रहता है। पांचवा, जरूरत जरूरी खर्चों को क्रमिकता दीजिए।